मेवाड़ी गेट बाहरे से कुंदन नगर के वाशिंदे पिछले चार महिने से बिजली के ट्रास्फॉर्मर में फॉल्ट होने की परिशानी से जुझ रहे हैं बार बार बिजली के सप्लाई में बाधा आने करन फॉल्ट होने तथा विजट पॉल में अर्थिंग से हर रोज मुख पक्षी कबूतरों की अकाल मोद से बेहत आहत है इस बारे में कई बार बिजली अधिकारों को शिकायत करने तथा सेद्रिया पावर हाउस के स्टाफ को अवगत कराने के बावजूत उपेक्षा बरतने से शेत्रवासी भाई भीत हो रखे हैं और बारिश के दिनों में किसी भी अन्होनी की आशंका ने उनकी नेंद उड़ा रखी है विगत मंगलवार के शाम को अचानक ट्रांसपॉर्मर में हुए धमाके से पुरी शेत्र की बिजली गुल हो गई तथा अन्हे घरों से लोगों के बिजली के उपकरण बे इलेक्ट्रोनिक आइटम बी जल कर राक हो गए नमाके के साथ कई कब उतरों की लाशे बिच गई शेत्रबासी प्रकाश्टेह ने करिष्ट अभ्यांता श्रीकान को फोन कर अवगत कराया तो उन्होंने मामूली राहत देते हुए ट्रांसपॉर्मर में हो रही अर्थिंग को दूर कराने के साथ ट्रांसपॉर्मर भी बदला दिया लेकिन मूल समस्या 11 के वी हाइटेशन अंडर ग्राउंड लाइन की अथावत बनी हुई है शेत्रवासों ने इस बारे में उच्च अधिकारी निर्वान से भी फोन पर शिकायत की और उन्हें करंट से हुए नुकसां तथा लोगों की परिशाने से अवगत कराया साधी करिश्ट अभियंता द्वारा की ये जा रहे है अर्शालिन व्यभार की भी शिकायत की साय कभियंता आशिश को भी हालाद बताए तो वे खुद भड़ा करकरंट मारने लगे है कुंदन अगर विकासमिती विक अध्यक्षि पपू पदावत मंत्री सुनिल बहरा धनपत हिंगर पदमसान अरंणराश तातेड महाविर बूरड भवरलाल नाहर गौदम बहरा गौदम बूरड आधि परिवार्खरन के नुकसां से पिरित है और प्रतिदिन कभूतरों की म अधा नहीं होने पर विश्ली बोड अधिकारियों पर व्यक्तिगत मुकदमा दर्ज करने को बाती होंगे हातों में सोने की कंगन और गले में हीरो का हार कृष्णा ज्वेल्स का लेटेस्ट ज्वेल्री कलेक्शन योहारों में करे आग का सच्छा श्रिंगार तीन से पांच अक्टूबर तक गुरांड एक्जिबिशन और जूरी पर स्पेशल उफर्स और अशॉर्ड गिफ्ट के लिए विजित कृष्णा ज्वेल्स होटेल राजमहल प्रिमाइसस भ्यावर टीन से प्लाइ